So, Hello and Welcome Friends तो Friends, जैसके आप सभी जानते हैं आज है 12 दिसम्बर तो हम Delhi के करंट अफेर्स आप सभी को लाते हैं चाया आप किसी भी एक्साम की त्यारी करते हो आप सभी को पता है करंट अफेर्स उसमें आते ही हैं तो इसी के तहत हमने आप सभी के लिए करंट अफेर की सीरिस शूरू किये तो दोस्तों आज की जो पहला क्वेशन है उस शेयर का नाम बताईए जिसने 8 दिसंबर 1985 से सार्क चार्टर को अपना है था तो उसका नाम दोस्तों डाका था आप सभी ने याद रखना है तो हमारा नेक्स्ट कोशन है परदान मंतरी केंदरिया अबास योजना को केंदरिया मंतरी मंदल ने 2021 से कब तक जारी रखने की मंजूरी परदान की है तो दोस्तों 2021 से 2014 तक इसको जारी रखने की मंजूरी पास की है तो हमारा next question है AegTech Company का नाम बताईए जो 2021 में दुनिया की सबसे मुल्यवान कंपनी बनी उसका नाम है दूस्तों donc हमारा next question है जापान के उन दो लोगों का नाम बताईए जो वर्ष 2009 के बाद पहले स्वैं बुगदान करने वाले अंतरिख्ष प्रेटक बने थे तो उसका नाम था दोस्तों युसाकू मेजेवा और यो जो हिरानो तो हमारा next question है भारत की पहली airline जो ESG रिपोर्ट लाँच करने वाली पहली airline बनी है तो उसका नाम है दोस्तों जो ESG रिपोर्ट लाँच करने वाली है तो उसका नाम है Indigo तो हमारा next question है केंदर सरकार द्वारा बारत की अंतरिक्ष स्टेशन स्तापित करने की योजना कब तक की है तो अंतरिक स्टेशन है दोस्तों उसको स्तापित करने की योजना है 2030 तक की गई है तो हमारा नेक्स कुछन है उत्तर प्रदेश के बलरामपूर जिले में 9802 क्रोल रुपए की लागत की सरीव नेर राश्टिय प्रयोजना का उद्गाटन कब हो था तो उसका उद्गाटन दोस्तों 11 दिसंबर 2021 को हुआ था तो हमारा नेक्स कुछन है बलेक होल और अन्ने रहस में गटनाओ के अध्याइन के लिए नई एक्सरे वेद्शाला लांच करने वाली एजनसी का नाम बताएं तो उसका नाम है दोस्तों नासा तो हमारा नेक्स कुछन है दोस्तों यू एन जी ए सन्युक्तराष्टर महासबा ने प्रवेशक का दर्जा किस अंतर सरकारी संगठन को दिया है तो उसका नाम है दोस्तों अंतराष्टर और सौर गठबंदन तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी को ये सीरीज पसंद आई होगी पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक और हाँ जो भी आपके वाट्सेप गूरूप है वहां पर शेयर जरूर करना थैंक्स फार वाचिंग मिलते हैं कल ऐसे ही लेटस्ट एंड क्रंट अफेर्स के साथ तो दीजी अपने स्भाई को इजाज़त टा